हेलो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम कवर करने वाले हैं MiUi gallery का एक नया Update मैं आपके साथ शेयर करूंगा। तो यहाँ पे देखिए, सबसे पहले ये जो गैलरी ऐप है जिसको आप ऐसे ओपन करेंगे तो यहाँ पे आपको इस तरह से जो है सिंक वाला जो ऑप्शन है वो यहाँ पे आ जाएगा। अब देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, sync with the cloud is no longer available, transfer और डाउनलोड your items now. यानी कि यहाँ पे जो है इसमें एक नया Update आया है जो कि आपको मिलेगा। मैं आपको सबसे पहले दिखाता हूँ, आपको अगर अब ये Update नहीं आया है तो आपको कैसे ये ऑप्शन आ सकता है। तो देखिए सिस्टम ऐप अपडेटर में जाना है आपको, सेटिंग्स में जाने के बाद, और यहाँ पे आपको जो सिस्टम का जो गैलरी एप्लीकेशन है उसको Update करना है। मैंने ऑलरेडी Update किया हुआ है तो यहाँ पे ये शो नहीं होगा। मैं आपको यहाँ से Update हिस्ट्री दिखाता हूँ। तो आप यहाँ पे देख सकते हो गैलरी ऐप है वो अप टू डेटेड है और मी नोट भी अप टू डेटेड है यहाँ पे। अब यहाँ पे आपको ये जो Update है वो आपको यहाँ पे शो होगा अपने गैलरी एप्लीकेशन में। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे ट्रांसफ़र आइटम का एक ऑप्शन है। अब चलिए मैं यहाँ पर इस पर क्लिक करते हैं तो देखिए यहाँ पे आप देख सकते हो आपका जो ये जो फ़ोटोज़ हो गए, वीडियोज़ हो गए, इनको आप जो है Google photos पे सिंक करना चाहें तो यहाँ पे सिंक कर सकते हैं। अब आप देख सकते हैं मेरे में ऑप्शन आ रहा है डिवाइस में। अब मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ, देखिए सेटिंग्स में जाके सेटिंग्स में जाएंगे तो यहाँ पे आपको Google photos बैकअप का एक ऑप्शन आएगा। अगर आपके एंड्रॉयड डिवाइस में पहले से Google photos इंस्टॉल है तो ये ऑप्शन आपको जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको ये Google photos पे स्विच कर देगा और वहाँ पे आपके जो सारे फ़ोटोज़ और वीडियोज़ हैं वो आप Google photos के ऑफिशियल एप्लीकेशन पे सिंक कर सकते हैं और अपलोड कर सकते हैं। और बाय डिफ़ॉल्ट सभी एंड्रॉयड डिवाइसेस में ये जो फीचर है, ये जो एप्लीकेशन है, ये आता है। तो आपके जो फ़ोटोज़ और वीडियोज़ हैं वो सब इजीली आप अपने Google photos पे सिंक कर सकते हैं या फिर Google drive पे डाल सकते हैं, अपलोड कर सकते हैं। अब गाइस यहाँ पे देख सकते हैं इस डिवाइस में जो Google photos है वो इंस्टॉल्ड नहीं है, तो यहाँ पे इंस्टॉल करने के लिए पॉपअप आ रहा है। मैं अपने जो फ़ोटोज़ वीडियोज़ है वो Google drive पे रखता हूँ, तो यहाँ पे मैं इसको यूज़ नहीं करूँगा, but just as a update मैं आपके साथ इसको शेयर कर रहा हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कुछ और नई चीज़ें इसमें मुझे देखने को मिली हैं, तो वो आप देख सकते हो। सेलेक्ट बेस्ट फ़ोटोज़ वाला ऑप्शन है जो कि अब आ गया है, यानी कि यहाँ पे जो ए आई के द्वारा जो डुप्लीकेट फ़ोटोज़ हैं वो हमें स्कैन करके गैलरी ऐप में मिल जाएंगे, तो आप चाहे तो उनको डिलीट कर सकते हैं, कौन सा बेस्ट है वो सिलेक्ट करके। इसके बाद कुछ और ऑप्शंस भी आए गए हैं, जैसे कि सिक्योर शेयरिंग का ऑप्शन एक आया है करके, इसको हम सिलेक्ट करते हैं तो यहाँ पे आप कुछ और इस तरह से ऑप्शंस आते हैं, यानी कि share without meta data by default और share without location info by default. इनको जैसे आप ऑन कर देते हैं तो यहाँ पे आपका जो फ़ोटोज़ में जो कैमरा के द्वारा जो लोकेशन शेयर होती है, यानी कि लोकेशन कैप्चर होती है, उसको आप शेयर नहीं करना चाहते तो आप इसको ऑन कर दीजिए। इसके बाद जो फ़ोटोज़ की लोकेशन है उसमें डिटेल्स में वो शो नहीं होगी।
इसके बाद जो नेक्स्ट ऑप्शन है गाइस ये मेटा डेटा का। तो इसमें जो है मेटा डेटा आता है, यानी कि कौन सी लोकेशन वगैरह, मतलब बहुत सारी डिटेल्स आती हैं और जो कि फ़ोटोज़ में होती हैं उसको मेटा डेटा होता है, कौन सी ऐप है, कितने टाइम पे पिक्चर क्लिक किया गया है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। तो वो आप अगर शेयर नहीं करना चाहते तो इन फीचर्स को यूज़ कर सकते हैं। ये सिर्फ और सिर्फ ये जो है आपको सिक्योर शेयरिंग वाले ऑप्शंस में ही मिलेगा और कुछ यहाँ पे ज़्यादा नया अपडेट नहीं आया है। अब मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे जब Google photos को आप यूज़ करेंगे तो देखिए इस सामने आपको सिंपल इस तरह से पेज आएगा। आप जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो अब देखिए यहाँ पे ये जो नोटिस है वो क्यों दिया गया है Google photos करने के लिए, आपको ये Xiaomi का जो गैलरी ऐप है वो क्यों कह रहा है। यहाँ पे जो Xiaomi Cloud है वो यहाँ पे कुछ कंट्रीज़ में यहाँ पे बैन हो चुका है, यानी कि बंद हो गया है। देख सकते हैं आप टर्मिनेटेड फीचर्स, यानी कि जो गैलरी एप्लीकेशन है इसमें कौन कौन से जो फीचर्स है वो बंद करे गए हैं, यानी कि syncing of gallery items Xiaomi Cloud and Xiaomi Cloud membership service will be terminated. अब यहाँ पे ये जो सर्विसेज हैं ये कुछ रीजन्स में यानी कि कुछ कंट्रीज़ में यहाँ पे बंद हुई हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे कैटेगराइज किया गया है ग्रुप वन, ग्रुप वन में है Singapore, Indonesia, Philippines, Vietnam, Myanmar और यहाँ पे इंडिया का भी इसमें नाम है। तो इस तरह से ग्रुप वन में भी ये जो कंट्रीज़ हैं जिनके नाम आ गए हैं वहाँ पे ये जो Xiaomi Cloud के जो सर्विसेज हैं वो प्रॉपर बंद हो गए हैं। अगर आप यूज़ करते हैं और आपने जो मंथली पेमेंट जाता है तो इस बार जो है वो मंथली पेमेंट आपका कैंसिल हो जाएगा ऑटोमेटिकली ही, इसमें दिया हुआ है। तो आप यहाँ पे पढ़ेंगे इस आर्टिकल को तो यहाँ पे आपको सारी चीज़ें डिटेल्स मिल जाएंगी। अब नेक्स्ट अगर हम देखें ग्रुप टू में, तो ग्रुप टू में यहाँ पे ब्राज़ील है, टर्की है, मैक्सिको, कोलंबिया, इजिप्ट, पेरू और इस तरह की जो कंट्रीज़ हैं वो यहाँ पे आप देख सकते हो इसमें शो गई। ग्रुप थ्री में भी हैं अदर कंट्रीज़ एंड रीजन्स। अब इसमें यहाँ पे स्पेसिफिक नाम नहीं लिया गया है, बट अदर कंट्रीज़ में जो भी छोटे कंट्रीज़ होंगे वो यहाँ पे आ जाएंगे, लेकिन जितने ही फेमस कंट्रीज़ है वो यहाँ पे आपको शो हो जाएंगे। इसके बाद अगर आप देख सकते हैं तो सर्विसेज टर्मिनेशन टाइमलाइन, यानी कि कब टाइम पे क्या क्या जो फीचर्स है वो इसमें बंद किए गए हैं, उनका भी जो डिटेल्स है वो आपको इसमें मिल जाएगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें इसमें देखिए exporting gallery data from Xiaomi Cloud, आपको कैसे जो आपका जो Xiaomi Cloud है अगर उसमें डेटा है, मी अकाउंट आप यूज़ करते हैं तो आप उसके डेटा को कैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं वो सब इसमें डिटेल्स दी गई हैं। आप उसका जो ट्रांसफ़र जो डेटा है वो आप Google photos पे अपलोड कर सकते हैं। अब देखिए ट्रांसफ़र टू डेटा कैसे दिया गया है, सब कुछ यहाँ पे डिटेल्स आपको मिल जाएगी। जब आप Xiaomi Cloud use करेंगे तो आपको उसमें सब कुछ वहाँ पे ऑप्शन मिलेगा ट्रांसफ़र डेटा का। देख सकते हो आप Xiaomi Cloud app open करने के बाद मोर ऑप्शन में जाना है और ट्रांसफ़र डेटा पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको मूव टू Google photos का ऑप्शन आएगा और ट्रांसफ़र डेटा का बटन आएगा, तो आप उस क्लिक करेंगे तो आपका जो डेटा है वो एक क्लाउड स्टोरेज से दूसरे क्लाउड स्टोरेज में यानी कि Google के ऑफिशियल क्लाउड स्टोरेज में स्टोर हो जाएगा।
और जो फ़ोटोज़ है वो आपके सेव रहेंगे, कहीं भी जाएंगे नहीं, कहीं भी डिलीट नहीं होंगे। इसके बाद देख सकते हो download Xiaomi cloud data to your personal device. इसके बाद इसमें अभी कुछ आपको इंस्ट्रक्शंस दिए जाते हैं, तो काफ़ी सारे जो डिटेल्स हैं वो यहाँ पे मेंशन्ड हैं और यहाँ पे कुछ एफ ए क्यूज़ हैं जो कि पूछे गए हैं लोगों के द्वारा, वो यहाँ पे मेंशन्ड है पहले से ही। सो वो सब आप यहाँ पे डिटेल्स में पढ़ सकते हैं। अगर आप चाहें तो मैं इस पर और डिटेल में वीडियोस ला सकता हूँ, तो आप मुझे कमेंट में ज़रूर से बता देना कि आपको इस टॉपिक पे वीडियो चाहिए। अब गाइस अगर हम बात करें तो देखिए गैलरी ऐप जैसे ही आप ओपन करेंगे तो सबसे पहला आपको यहाँ पे जो फ़ोटोज़ हैं और जो वीडियोज़ हैं जो कि कैमरे द्वारा कैप्चर किए गए हैं वो सब यहाँ पे कैलकुलेट करके दिखा देता है। और इसके बाद यहाँ पे आप डिटेल्स में जाना चाहें कि ये जो सर्विसेज बंद क्यों किया जा रहा है तो वो आपको डिटेल्स क्लिक करेंगे तो इस वाले पेज पे ले आएगा। इसके बाद अगर हम नेक्स्ट देखें तो यहाँ पे ट्रांसफ़र आइटम पे क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली ही आपको ये जो पेज है वो आ जाएगा और यहाँ से ही डायरेक्ट आप अपने जो फ़ोटोज़ वीडियोस है उसको Google photos पे स्विच कर सकते हैं। सो गाइस ये था एक छोटा सा update MIUI gallery application के बारे में। अगर आपको और भी वीडियोस देखने हैं Xiaomi device के ऊपर तो ऑलरेडी हमारे पास प्लेलिस्ट है, आप वो जरूर से वॉच करना। सो फ्रेंड्स कोई भी क्वेश्चन है आप हमें कमेंट कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.